Hello friends, welcome to the channel solution. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरीके से TLC plate बनाया जाता है, मीन्स TLC plate बनाने का प्रोसीजर। यहाँ पे TLC का फुल फॉर्म क्या है? Thin layer chromatography. तो chromatography क्या होता है, इसका क्या प्रिंसिपल है, Thin layer chromatography क्या होता है और TLC plate जो आज हम बनाएंगे उसको किस तरीके से यूज़ किया जाता है, मीन्स इससे TLC किस तरीके से परफॉर्म किया जाता है, उसको प्रैक्टिकली हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। डिफरेंट टाइप्स के TLC plates market में अवेलेबल होते हैं, मीन्स रेडीमेड प्लेट अवेलेबल होते हैं जिसमें सपोर्ट मीन्स एड्सॉर्बेंट के लिए जो सपोर्ट यूज़ किया जाता है वो ग्लास या एल्यूमिनियम का होता है या प्लास्टिक का भी यूज़ किया जाता है। मीन्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के TLC plates होते हैं जिसमें डिफरेंट एड्सॉर्बेंट कोट हुए होते हैं। और अगर हम इस TLC plate को अगर लैब में बनाना चाहें तो किस तरीके से बना सकते हैं, तो आइए जानते हैं। तो लैब में अगर TLC plate हमको बनाना है तो हम यहाँ पे ग्लास स्लाइड या ग्लास प्लेट को ऐसा सपोर्ट यूज़ कर सकते हैं एड्सॉर्बेंट के लिए। मीन्स TLC plate के लिए जो हम ग्लास प्लेट लेते हैं, ग्लास स्लाइड लिया जाता है, उसके एक साइड को हम एड्सॉर्बेंट से कोट करते हैं। जो मोस्ट कॉमन एड्सॉर्बेंट जो यूज़ किया जाता है वो है सिलिका हो गया, alumina means aluminium oxide use किया जाता है। यहाँ हम सिलिका जेल जी यूज़ करेंगे। यहाँ पे हमने सिलिका जेल जी लिया है ऐसा एड्सॉर्बेंट TLC plate बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम स्लरी बनाएंगे, मीन्स हमको एड्सॉर्बेंट का स्लरी बनाना होता है। सिलिका जेल जी का स्लरी बनाने के लिए हमको एक पार्ट सिलिका जेल जी को 2.5 डिस्टिल वाटर में अच्छे से मिक्स करना होता है। इसका मतलब अगर हम एक ग्राम लेते हैं सिलिका जेल जी का तो हमको 2.5 ml distil water लेना होता है स्लरी बनाने के लिए। यहाँ हमने 5 ग्राम सिलिका जेल जी वे किया हुआ है और उसको हमने मोटर में ट्रांसफ़र किया हुआ है। इसके बाद हम लगभग 10.5 ml distilled water लेंगे मेजरिंग सिलेंडर में और इस डिस्टिल्ड वाटर को हम मोटर में ट्रांसफ़र करेंगे और अच्छे से पेस्टल की मदद से हम स्लरी प्रिपेयर करेंगे। हमको पेस्टल की मदद से अच्छे से मिक्स करना होता है ताकि कोई लम्प्स ना बने। और अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इस स्लरी को क्लीन और ड्राई बीकर में उसको ट्रांसफ़र कर लेंगे और ग्लास रॉड की मदद से अच्छे से उसको मिक्स कर लेंगे। अब हम स्मॉल अमाउंट ऑफ स्लरी को हम पिपेट में लेंगे और इस पिपेट की मदद से हम क्लीन और ड्राई ग्लास स्लाइड के एक साइड के सेंटर में इस स्लरी को हम ट्रांसफ़र करेंगे। और ग्लास स्लाइड को इस तरीके से मूव करिए स्लोली ताकि जो स्लरी है वो अच्छे से यूनिफॉर्मली एक जैसे सभी तरफ फैल जाए, मीन्स स्प्रेड हो जाए, ताकि थिन यूनिफॉर्म लेयर बने एड्सॉर्बेंट का of about 0.2 to 0.3 mm thick. और ग्लास स्लाइड पे जो एक्स्ट्रा स्लरी है उसको इस तरीके से ड्रॉप बाय ड्रॉप वापस से पेस्टल में जाने देना है। ये ध्यान रहे कि स्लरी को स्प्रेड करते टाइम हमको ये ध्यान देना है कि उसमें कोई स्पॉट या कोई एयर बबल ना रह जाए। मीन्स अगर प्लेट में कोई स्पॉट या एयर बबल अगर रह जाता है तो वो हमारे एनालिसिस में इंटरफेयर कर सकता है। और इस तरीके से आप सेम प्रोसीजर को फॉलो करके बड़े साइज के ग्लास प्लेट को कोट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
इन TLC प्लेट्स को हम एनालिटिकल स्टडी के लिए यूज़ कर सकते हैं, मीन्स मिक्सचर में जो कंपोनेंट उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, सैंपल में प्यूरिटी को चेक करने के लिए भी किया जाता है। और इस तरीके से हम प्लेट को हल्के से मूव करेंगे ताकि जो उसके ऊपर स्लरी जो है वो यूनिफॉर्मली कोट हो जाए प्लेट के ऊपर।
आप देख सकते हैं किस तरीके से स्लरी यूनिफॉर्मली कोट हो गया है ग्लास प्लेट पे। अब स्लरी को अच्छे से प्लेट पे कोट करने के बाद इसको हमको ड्राई करना होता है। हम रूम टेम्परेचर में इसको ड्राई करेंगे, मीन्स जहाँ पे हमने स्लरी बनाया है वहीं पे हम इसको ड्राई होने के लिए रख देते हैं। रूम टेम्परेचर में जब वो ड्राई हो जाएगा उसके बाद हम इसको हॉट एयर ओवन में ड्राई करेंगे। और इस प्रोसेस को हम एक्टिवेशन ऑफ TLC plate बोलते हैं। मीन्स TLC plate को एक्टिवेट किया जाता है। मीन्स जो रूम टेम्परेचर में हमने TLC plate ड्राई किया था उसको हम हॉट एयर ओवन में ट्रांसफ़र करते हैं। हॉट एयर ओवन में हम ड्राई होने के लिए उसको रख देते हैं एक घंटे के लिए, लगभग 100 टू 105 डिग्री सेल्सियस TLC plate को एक्टिवेट करने के लिए। एक घंटे के बाद हम TLC plate को हॉट एयर ओवन से रिमूव कर लेंगे। तो ये जो हमारा TLC plate है आफ्टर एक्टिवेशन रेडी है फॉर द क्रोमेटोग्राफिक स्टडी, और ये कह सकते हैं TLC परफॉर्म करने के लिए, एनालिटिकल स्टडी के लिए।
Thin layer chromatography के लिए जो हम प्लेट यूज़ करते हैं उसमें एब्जॉर्बेंट का बहुत ही थिन लेयर हम स्प्रेड करते हैं यूनिफॉर्मली, इसी कारण से इसको हम Thin layer chromatography बोलते हैं।
हमको ये ध्यान रखना है कि जो TLC plate का सिलिका जो लेयर है या जो एड्सॉर्बेंट जो लेयर होता है उसको टच नहीं करना होता है, नहीं तो क्या होगा, जो सिलिका लेयर है, जो एड्सॉर्बेंट का लेयर है वो ख़राब हो सकता है और कंटेमिनेट भी हो सकता है। और इसलिए हमको TLC plate को हैंडल करने के लिए फॉर्सेप यूज़ करना होता है। इस TLC plate को हम स्टोर करके भी रख सकते हैं मॉइस्चर से प्रोटेक्ट करके, और तीन दिन के अंदर इस TLC plate को यूज़ करना होता है एनालिसिस के लिए। मीन्स तीन दिन के अंदर इस रेडी TLC प्लेट्स को हम यूज़ कर सकते हैं। और इन TLC प्लेट्स को हमको यूज़ करने से पहले फिर से एक्टिवेट करना होता है। तो ये हमने आपको बताया कि किस तरीके से TLC प्लेट्स बनाया जाता है। और ये जो वीडियो है ये इंग्लिश एक्सप्लेनेशन में भी है, अवेलेबल है, और लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से Thin Layer Chromatography परफॉर्म किया जाता है इस TLC plate को यूज़ करके। Thank you very much for watching this video.